बोलो जय माता की। दोस्तों, बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Malti Sharma पर। दोस्तों, बच्चों, जैसा कि आप जानते ही हो, इस साल सन 2024 में शारदीय नवरात्रि शुरू हो चुकी है, जो कि 3 अक्टूबर से 11 अक्टूबर तक चलेगी। navratri में अष्टमी तिथि और नवमी तिथि का विशेष महत्व होता है। अष्टमी के दिन माँ दुर्गा के आठवें स्वरूप का, जिसको महागौरी के नाम से जाना जाता है, पूजा की जाती है और नवमी के दिन माँ दुर्गा के नौवें स्वरूप माँ सिद्धिदात्री की पूजा का विधान है। अष्टमी और नवमी तिथि दोनों दिन ही कन्या पूजन करना अत्यंत शुभ फलदायी माना गया है। माना गया है कि कन्या पूजन के बाद ही भक्तों को अपनी पूजा का संपूर्ण फल प्राप्त होता है। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि सन 2024 में शारदीय नवरात्रि में अष्टमी और नवमी किस दिन मनाई जाएगी और कन्या पूजन किस दिन किया जाएगा। आइए जानते हैं इन सभी बातों के बारे में। पर उससे पहले जो बंधु मेरे चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो कर लें और साथ में बने बेल बटन को दबाना भी ना भूलें, ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। बच्चों, दोस्तों, इस बार अष्टमी तिथि और नवमी तिथि को लेकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन की स्थिति बनी हुई है कि किस दिन अष्टमी मनाएं और किस दिन नवमी मनाएं और किस दिन कन्या पूजन करना सबसे सर्वश्रेष्ठ रहेगा। तो भक्तों, साल 2024 में शारदीय नवरात्रि की अष्टमी तिथि, जो कि navratri के आठवें दिन मनाई जाती है, जिसे महाअष्टमी के नाम से भी जाना जाता है, वो 10 अक्टूबर दोपहर बारह बजकर इकतीस मिनट पर प्रारंभ होगी और 11 अक्टूबर को दोपहर बारह बजकर छः मिनट पर उसका समापन होगा। 10 अक्टूबर को अष्टमी व्रत इसलिए नहीं रखा जाएगा क्योंकि सप्तमी युक्त अष्टमी का व्रत रखना हमारे धर्म ग्रंथों में निषेध बताया गया है। इसलिए 11 अक्टूबर के दिन अष्टमी तिथि दोपहर तक रहेगी और नवमी युक्त अष्टमी का व्रत रखना शुभ होता है। इसलिए जो लोग साधारण व्रत रखकर अष्टमी पूजन करते हैं वो 11 अक्टूबर को ही अष्टमी पूजन करेंगे।
दुर्गा अष्टमी के दिन एक विशेष पूजा भी होती है माँ दुर्गा की, जिसे निशा पूजा कहते हैं। जिस दिन आधी रात्रि के समय अष्टमी तिथि हो उस दिन ये पूजा की जाती है। जो लोग निशा पूजा करेंगे उनके लिए अष्टमी तिथि 10 अक्टूबर को ही मान्य होगी, क्योंकि तब तक अष्टमी तिथि का प्रारंभ हो चुका होगा। अब आपको बता दें कि नौवीं तिथि 11 अक्टूबर को दोपहर बारह बजकर छः मिनट पर प्रारंभ होगी और 12 अक्टूबर को सुबह दस बजकर अट्ठावन मिनट पर समाप्त हो जाएगी। इसलिए 11 अक्टूबर को ही नौवीं तिथि का व्रत रखा जाएगा और व्रत का पारण 12 अक्टूबर को किया जाएगा। इस बार अष्टमी और नौवीं तिथि 11 अक्टूबर को ही मनाई जाएगी। 12 अक्टूबर को दुर्गा पूजन का विसर्जन किया जाएगा। navratri का पूजन तभी पूरा होता है जब आप कन्या पूजन करते हैं। एक दिन पहले कन्याओं को निमंत्रण दिया जाता है। 2 से लेकर 10 साल तक की कन्याओं को भोजन कराना बहुत शुभ रहता है। फिर अष्टमी और नवमी के दिन हलवा, पूरी, काले चने, नारियल व फल इत्यादि से कन्याओं को भोजन किया जाता है, जिसमें 7 या 9 कन्याओं को जरूर बुलाना चाहिए। ज़्यादा बुला सको तो आपकी इच्छा। सभी कन्याओं का पूजन करके आदर पूर्वक उनको भोजन कराया जाता है और अंत में कन्या को धन व उपहार देकर विदा किया जाता है। कन्या पूजन से माता बहुत प्रसन्न होती है और भक्तों को सुख और शांति का वरदान देती है। चूँकि इस बार अष्टमी और नवमी दोनों एक ही दिन 11 अक्टूबर को मनाई जाएगी। कन्या पूजन के लिए सुबह 10 बजे से 41 मिनट तक का समय अति शुभ रहेगा। इसके बाद दोपहर बारह बजकर आठ मिनट पर राहु काल शुरू हो जाएगा। राहु काल में कोई भी कार्य करना शुभ नहीं होता, इसलिए राहु काल शुरू होने से पहले अपनी पूजा कर लें। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलती हूँ अगले वीडियो के साथ। बोलो माता रानी की जय।